नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं EWS प्रमाण पत्र बनवाने के लिए कौन-कौन सा दस्तावेज डॉक्यूमेंट लगेगा। दोस्तों, चाहे आप भारत के कोई भी राज्य में रहो, कौन-कौन सा दस्तावेज चाहिए, डॉक्यूमेंट चाहिए EWS प्रमाण पत्र बनवाने के लिए, मैं आप लोगों को पूरी डिटेल से इस वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। बहुत सारे ऐसे व्यूअर हैं, उन्होंने कमेंट करके पूछा था कि EWS प्रमाण पत्र बनवाने के लिए कौन-कौन सा दस्तावेज चाहिए, डॉक्यूमेंट चाहिए, शहर में रहने वाले लोग कैसे बनवा सकते हैं या गांव में रहने वाले लोग कैसे बनवा सकते हैं। तो मैं आप लोगों को पूरी डिटेल से इस वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को ये जानना चाहिए कि EWS प्रमाण पत्र बनवाने से आप लोगों को क्या बेनिफिट होगा, क्या लाभ होगा। अगर आप लोगों के पास EWS प्रमाण पत्र है तो आप लोगों को सरकार की ओर से स्कूलों, कॉलेजों और सरकारी नौकरी में 10% का आरक्षण दिया जाता है। चाहे आप लोग भारत के किसी भी राज्य में रहो, ये सभी दस्तावेज डॉक्यूमेंट लगेगा जो मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ। अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो दोस्तों, इसके बारे में मैंने संपूर्ण जानकारी पहले वाले वीडियो में दे दिया है। अगर आप लोग उसे देखना चाहोगे तो मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके पूरी डिटेल से उसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आप लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो तो आप लोगों को अगर 10% आरक्षण चाहिए तो आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। EWS प्रमाण पत्र बनवाने के लिए आवश्यक दस्तावेज आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो। Aadhaar card, voter ID card, पहचान पत्र की फोटोकॉपी। दोस्तों, अगर आप लोगों के पास आधार कार्ड या वोटर आईडी कार्ड है तो उसका फोटोकॉपी लगेगा। पैन कार्ड की फोटोकॉपी, अगर आप लोगों के पास पैन कार्ड है तो पैन कार्ड की फोटोकॉपी भी आप लोगों को लगेगा। आय प्रमाण पत्र, EWS प्रमाण पत्र बनवाने के लिए आप लोगों को आय प्रमाण पत्र भी बनवाना होगा। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं बनवाया है तो इसके बारे में मैंने पूरे डिटेल से जानकारी दे दिया है, आप लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हो। राशन कार्ड की फोटोकॉपी, बैंक स्टेटमेंट, अगर आप लोग कोई नौकरी कर रहे हो सरकारी या प्राइवेट तो आप लोगों को छः महीने का बैंक स्टेटमेंट आप लोगों को आवेदन पत्र के साथ में अटैच करना होगा, संलग्न करना होगा। अगर आप लोगों के पास बैंक स्टेटमेंट नहीं है तो आप लोग आय या फिर इनकम सर्टिफिकेट बनवा सकते हो। स्वघोषित शपथ पत्र भी आप लोगों को अटैच करना होगा और इसी के साथ मूल स्थायी निवास प्रमाण पत्र भी लगेगा। आप लोग किस राज्य में रहते हो, किस जिले में रहते हो, इसके लिए आप लोगों को स्थायी निवास प्रमाण पत्र बनवाना ही होगा, जब भी आप लोग EWS certificate बनवा सकते हो। और इसके बारे में भी मैंने संपूर्ण जानकारी दे दिया है। अगर आप लोग को जानना है कि किस प्रकार से आप लोग निवास प्रमाण पत्र बनवा सकते हो तो मेरे चैनल में जाके आप लोग देख सकते हो।
जमीन व संपत्ति से जुड़े दस्तावेज। जैसे दोस्तों अगर आप लोग शहर में रहते हो तो अगर आप लोगों के पास ज़मीन नहीं तो घर का डॉक्यूमेंट आप लोगों को आवेदन पत्र के साथ अटैच करना होगा, संलग्न करना होगा। और अगर आप लोग गांव में रहते हो तो आप लोगों का जैसे खेत होता है तो उसका आप लोगों को दस्तावेज संलग्न करना होगा, अटैच करना होगा आवेदन पत्र के साथ में। जाति प्रमाण पत्र, अगर आप लोगों ने जाति प्रमाण पत्र बनवाया है तो आप लोग इसे भी अटैच कर सकते हो। और एक मोबाइल नंबर होना ही चाहिए आप लोगों के पास। शपथ प्रमाण पत्र, पटवारी प्रतिवेदन। दोस्तों अगर आप लोग गांव में रहते हो तो आप लोग जानते ही हो कि पटवारी जो होते हैं वो खेतों या फिर जो ज़मीन होती हैं उनके नाप जोख करते हैं, वहाँ उनके पास जाना है और आप लोगों को पटवारी प्रतिवेदन बनवा लेना है। मार्कशीट, जिस भी आप लोग क्लास में पढ़ रहे हो, स्कूलों में या फिर कॉलेजों में, तो आप लोगों को एक मार्कशीट आवेदन पत्र के साथ अटैच करना होगा, संलग्न करना होगा। और एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट, अगर आप लोगों ने एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट अभी तक बनवाया है तो आप लोग इसे भी लगा सकते हो। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को संपूर्ण जानकारी दे दिया है कि EWS प्रमाण पत्र बनवाने के लिए कौन-कौन सा दस्तावेज डॉक्यूमेंट लगेगा। अब मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं कि आप लोग किस प्रकार से EWS प्रमाण पत्र बनवा सकते हो, ऑनलाइन बनेगा या ऑफलाइन बनेगा। मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को इससे संबंधित कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।